जय श्री माता जी, जय आदिशक्ति माँ। आज मैं काल सर्प युग के बारे में कुछ कहना चाहती हूँ। इसे मैंने आठ नौ वर्ष पूर्व ही इसके ऊपर लिखा था और लोगों ने जब मैंने इसको फेसबुक पे डाला था, लोगों ने बहुत पसंद किया था। पसंद का अर्थ होता है कि जब आपकी विचारधारा हमारी विचारधारा से मिल जाती है और आप उस पर संतुष्ट होते हैं तो ही वह अच्छी लगती है। कई लोग इससे विमुख हो जाते हैं, उनको नहीं भी अच्छी लगती होगी, लेकिन आज मुझे लगा कि मैं इस पर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के सम्मुख कह सकूँ कि काल सर्प योग क्या है। मैं बचपन से सुनते आई थी और मैंने देखा था कि लोग इसके लिए हाथों में चांदी का सर्प बनवा करके भी पहनते हैं या चांदी का सर्प बनवा करके दान करते हैं। ये सब मैं देखती थी परिवारों में। मुझे समझ में नहीं आता था कि इससे क्या मेरे जो दोष हैं, काल सर्प क्या है, वो दोष ही तो है। पुराने जन्मों का दोष जो इस जन्म में हम लेकर के आते हैं, अपने संचित कर्म जो प्रारब्ध बन करके इस जीवन में उतरते हैं और मुझे डसते हैं, परेशान करते हैं, जीवन में आगे बढ़ने नहीं देते, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उसे हम काल सर्प योग मानते हैं। जीवन के ऊपर भी जब प्रश्न आके खड़ा हो जाता है तो वह काल सर्प। मुझे ऐसा लगता है कि यह काल सर्प योग हमारे कुंडली में इसलिए होता है एक्चुअली हमारी जो कुंडलिनी माँ है, जो हमारे मूलाधार अस्थि में बैठी होती हैं, साढ़े तीन कुंडल में कुंडल मार कर के बैठने की वजह से इस जो प्रद्युम्न एनर्जी है, जो ऊर्जा हमारे भीतर आदि शक्ति की बैठी होती है, गौरा माँ की बैठी होती है कुंडलिनी स्वरूप में, तो चूँकि वो कुंडल मारकर बैठी हैं इसलिए संस्कृत में ये शब्द है कुंडलिनी। तो कुंडलिनी शक्ति में हर कुछ संचित है। जैसे वो सीसीटीवी होती है, वह सीसीटीवी हमारे ही भीतर मूलाधार अस्थि में रख दी गई हैं और वो सब कुछ जानती हैं, पहला भी और अभी का भी। जैसा जैसा जो कुछ होता है वही निर्णय करती हैं। वो हमारी प्रकृति माँ भी हैं, वो सब कुछ बताती है कि अब आगे हमारे साथ कैसा होने वाला है। तो ये इस चेतना में जब हम आ जाते हैं तो हम क्या कर सकते हैं? हम ये कर सकते हैं कि अब हम इस जो वर्तमान समय है या या मेरा ये जो जीवन है, उस जीवन में हम कुछ भी अशुद्ध कार्य नहीं करें, हम गलत कार्य नहीं करें। हमारे संज्ञान में ये बात आए कि ये जो है वो गलत है, चाहे वो हत्या हो, आत्महत्या हो, कोई संबंध हो, गलत चीज़ें हों, प्रवृत्ति हो, प्रकृति हो, ये सब अगर हमारे संज्ञान में आ गया तो हम नहीं करेंगे। कोई एक हत्यारा किसी के पीछे जाकर के वो हत्या करता है, अगर उसको ये पता चल जाए कि हत्या मैं क्यों कर रहा हूँ, इसका उद्देश्य क्या है और इससे हो क्या जाएगा, क्या बातें बदल जाएंगी?
बल्कि उसकी ज़िंदगी खराब हो जाएगी, यह जीवन भी उसका समाप्त हो गया। तो जो लोग आत्महत्या करते हैं वह भी अपना ये जो जीवन बचा था, जो शायद वो संवर सकता था, वो भी चला जाता है। <clears throat> तो कुंडलिनी माँ पे सब अंकित होता है, जैसे जैसे जो अंकित होता है वही वो नए जीवन में मैनिफेस्ट करते हैं। आखिर सोचो कि एक बच्चे की कुंडली कैसे तैयार हो जाती है, वह तो आत्मा भी गर्भ में आई, कैसे कोई ज्योतिष उसके बारे में जान सकता है? वो कुंडलिनी माँ जो है वो पूरी की पूरी एक रूपरेखा बन करके पहले ही आ जाती है। बच्चे का जन्म होता है, कुंडली बन के तैयार हो जाती है कि इसके ये ग्रह हैं, इसके ये है, ये ये खराब ग्रह लेकर आया या ये अच्छा ग्रह लेकर आया है। इतना ही तो कोई ज्योतिष बताता है ना। तो जो खराब ग्रह आए हैं उसकी काट क्या है? ये कोई हम चांदी का सर्प पहन करके या दान करके इससे कुछ भी नहीं होगा। कहते हैं ना कि गंगा जल में पाप वही धुलते हैं जो पाप हमने अनजाने में किए होते हैं। लेकिन अगर हम इस जीवन में पाप करते रहें और गंगा जल में जाके नहाते रहें, छिड़कते रहें, उससे कुछ भी नहीं होगा। वह माँ भी पाप नहीं तारण कर सकती है। प्रभु यमराज भी हमारे लिए कुछ नहीं कर सकते हैं। तो कहने का अर्थ ये है कि जो काल सर्प योग है वह हमारी कुंडलिनी माँ में अंकित होती है, वही हमारी कुंडलिनी माँ है जो हमें इंगित करती हैं कि ये सब गलत हो चुका है, अब तुम सुधारो इसको अपने सुंदर कर्मों से। अगर हमने पिछले जन्म में कुछ ऐसा गलत किया जो हमारी आत्मा स्वरूप को नहीं करना चाहिए था, हम उसको ध्यानपूर्वक समझें। कुंडलिनी जागरण के पश्चात ये बहुत जल्दी समझ में आता है कि जब तक कुंडलिनी का जागरण नहीं होगा, मनुष्य अब समझ ही नहीं पाएगा कि गलती पिछले समय में क्या हो गई, <clears throat> इस समय हम उसको कैसे सुधारें। तो जो सुधारक प्रवृत्ति है वह हमारे भीतर अंतर्जात होनी चाहिए। यह बाहर मंत्रों को पढ़ करके जगह जगह सिर पटक करके जा करके ये नहीं होगा। यह अंतर्जात बनाना पड़ेगा और उसकी ही जागृति इस घोर कलयुग कुंडलिनी के स्वरूप में है। कुंडलिनी माँ जैसे ही सहस्त्रार पर आती हैं, मनुष्य का जो आज्ञा चक्र जब वो खुल जाता है तो ये समझ जाता है कि अब हमको क्रोध डाउनवर्ड्स, प्यार ऑनवर्ड्स, अब जो श्राप देते हैं वो डाउनवर्ड, मत श्राप दो किसी को। अब क्या करना है, क्षमा ऑनवर्ड। जो हम याद रख रख के कुढ़ते रहते हैं, ज़िंदगी खराब होती है, मर जाते हैं, उसी के लिए सोचते रहते हैं उसने ऐसा क्या वैसा क्या, उसको नीचे डालो। ऊपर में क्या लेकर आए, भूल जाओ, जस्ट फॉरगेट। तो जब तक हम ये नहीं करेंगे, हमारी कुंडलिनी पर पुनः वह छाप नहीं बनेगी जो वो चाहती हैं मुझसे। मेरा शरीर, मन, बुद्धि ये जो उन्होंने बना दिया है।
आत्मा से हम दूर हैं, आत्मा को प्राप्त ही नहीं करते हैं। जो व्यक्ति आत्मा को प्राप्त कर लेता है, आत्मा के साथ उठ रहा है, बैठ रहा है, वो कभी गलत कर ही नहीं सकता। तो इस जन्म में वह भोग ले कोई भी चीज़ उसके सामने आएगी, लेकिन यह जो सर्प हैं वह हमारी कुंडलिनी माँ के ही प्रतीक हैं। और जब तक हम अपने कर्मों को सुंदर नहीं बनाते जाएंगे तब तक कुछ भी करने से इसका कोई फ़ायदा मिलता नहीं है मनुष्य को। तो कर्म सुधार लें। हम दान नहीं करते थे, हम खूब दान करेंगे। दान हम दिखावे के लिए करते थे तो अब हम नहीं करेंगे। हम शांतिपूर्वक दान करेंगे, हम चुपचाप कर देंगे, हम किसी की सहायता कर देंगे, हम किसी को प्यार दे देंगे। हमको किसी से क्या चाहिए ये सोचने के बदले अब इसको नीचे नीचे जो एक्सपेक्टेशन होते हैं ना लोगों से, उसको नीचे नीचे बिठाएं। हम क्या कर सकते हैं इसको ऊपर लेकर आएं। हम ये कर सकते हैं, हम वो करें, जो मेरी सामर्थ्य वो हम करेंगे। यह मेरा कर्म है, यह मेरा कर्तव्य है, यह मेरा प्रेम, ये मेरी शक्ति है, यह मेरी आत्मशक्ति है। जब हमारे भीतर ये सब चीज़ आ जाएगी तो स्वयमेव हमारे जो पुराने कर्म है वो कटेंगे, वो चाहे जैसे कटे, प्रभु को जैसे काटना हो, कुंडलिनी माँ ने जिस तरह से उसको काटने की विधा लिखी है वो तो कटेगा, कटेगा तभी तो ये बंधन टूटेंगे। जब ये बंधन कटते जाएंगे तो हम कहाँ जा रहे हैं, हम स्वतंत्रता के ही उस पर जा रहे हैं ना। अब मेरे ऊपर कोई दोष नहीं, दोष कटते जा रहे। लोग कहते हैं ना, आप प्रभु के चरणों में आ जाते हो तो दोष कट जाते हैं, गुरु के श्री चरणों में आते हो तो दोष कट जाते हैं। लोग समझते हैं कि हम जितनी गलतियां करके जो इकट्ठा करे हैं, कहीं जाके सिर झुका देंगे, पैसा दे देंगे, चढ़ावा दे देंगे तो हमारे दोष कट जाएंगे। दोष ऐसे नहीं कटते हैं, दोष आपके सम्मुख आना शुरू करते हैं। ये किया था, ये मिला, ये किया था। अब आपके भीतर एक विस्डम तैयार हो जाता है, एक समझदारी। ओ, ये अगर मुझे परिणाम मिला है तो इसका मतलब है कि ऐसा कुछ हुआ होगा, ऐसे हम करे होंगे, अब तो मुझे नहीं करना है। तो जो लोग इस जीवन में संवरने की कोशिश में चले जाते हैं, अपराध को समझ जाते हैं कि गलती क्या है, प्रभु कृपा से यह उनके संज्ञान में आ जाता है कि गलतियां किसे कहते हैं। गलतियां तो अनंत हैं, छोटी-छोटी बातों से लेकर बड़ी-बड़ी बातों तक, वो हमारे संज्ञान हमारे चित्त में नहीं आता। हम गलती कर रहे हैं, गलती हो जाती है, फिर आपका एक प्रारब्ध बन के तैयार हो गया। तो हम ध्यान क्यों करते हैं? हम ध्यान इसलिए करते हैं, हमारा चित्त हमारी संज्ञान में, इस बुद्धि में रहे कि हम क्या कर रहे हैं, इसका परिणाम क्या होगा। और इतना तो हम जानते ही हैं ना कि गलत बात का गलत परिणाम होगा, अच्छा कर्म करेंगे तो अच्छा परिणाम होगा, क्या होगा we don't know.
पर अच्छा ही होगा, अच्छे कर्म का ये विश्वास रखना है। गलत कर्म का गलत परिणाम होगा, ये विश्वास रखना है। कई बार लोग बोलते हैं कि मैं तो बहुत ही अच्छी हूँ और मेरे परिवार में ऐसी ऐसी परेशानियाँ आई हुई हैं, चाहे वो संपत्ति का विवाद हो, चाहे वो कोई पारिवारिक विवाद हो, प्रेम विवाद हो, संबंध का विवाद हो, ये विवाद अगर हमारे जीवन में आया है तो इसको हमें स्वीकार करके अब आगे बढ़ना पड़ेगा। ज़िंदगी को रोके नहीं। दूसरा मैं यही कहना चाहती हूँ उन समस्त बहनों से या भाइयों से जो इस पे परेशान रहते हैं और मानते हैं, ज्योतिष के पास जाते हैं और ये मानते हैं कि हाँ ये सब चीज़ें जीवन में है, कठिनाई वो आपके बारे में बताएँगे कि ये सब कठिनाई आपके जीवन में, लेकिन मैं इतना बता दूं कि सौ प्रतिशत कुछ भी सत्य नहीं होता। मैं जो भी कह रही हूँ अपने ही जीवन से संबंधित बातों को कहती हूँ, मुझे पढ़ लिख करके बोलना नहीं आता है। जो मेरे जीवन में घटित हुआ वही मैं आपसे शेयर करूँगी ताकि आपका विश्वास बना रहे कि मैंने क्या देखा, मैंने क्या समझा। तो ये मेरा मेरा अपना जो व्यक्तिगत अनुभव है वही मैं आपसे शेयर करती हूँ। तो इसलिए मैं यही कहना चाहती हूँ कि आप ज्योतिषियों के पास भी जाकर के आप जाएं, मैं उनका भी अपमान नहीं कर सकती, लेकिन इतना जाने एक समय ज़रूर आएगा जब आप कहेंगे कि मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। जो कुछ कुंडली में लिखा है वो बदल सकता है। कई बार कुंडली में लिखा हुआ हर बात सही नहीं होता है, हर भविष्यवाणी सही नहीं होती है, वो आपके कर्मों से भी बदलती है। तो कृपया इसका ही मान रखें कि वर्तमान, हर वर्तमान का जो क्षण है वही आपके लिए आगे का संचित प्रारब्ध बनाने के इंतज़ार में खड़ा है। क्या बनाना चाहते हो, कर्म कर लो। किसी ने कहा मैं गड्ढा खोदता रहूं और पानी आए ही नहीं, तो क्या फ़ायदा है? आपको कैसे पता कि आप गड्ढा खोदते रहो पानी नहीं आएगा? आपका बस जो प्रयास है वो गड्ढा खोदने का है, पानी निकलेगा कि नहीं निकलेगा वो आपका भाग्य है। तो इस भाग्य के लिए हम लोग तैयार रहें, क्योंकि हम कर चुके हैं। कोई पढ़ाई कर रहा है आईएएस की, वो नहीं बनेगा ये सोच के मेहनत नहीं करे तो कोई मतलब नहीं है कि वो फॉर्म भरे और उस पर जा कर के अपना समय बर्बाद करे। नहीं बनेगा मतलब उससे वो मेहनत ही नहीं है। तो मेहनत करना तो अपने हाथ में रखना ही पड़ेगा, उसके बाद ही वो प्रारब्ध तय करेगा कि सब संयोग मिलाकर देखो इसका कर्म, इसका प्रारब्ध इसको कहाँ लेके जा रहा है। तब वो लेके जाए तब समझना कि ये बात ऐसी है। लेकिन उसके पहले यदि हमने कर्म ही करना छोड़ दिया तो शायद वो बहुत ही नीचे हमको डुबाने के लिए तैयार है। तो हर प्रयास, हर मेहनत फलदायक होती है। आज पता नहीं चलता है, आगे आने वाले समय में पता चलेगा। तो अपनी सोच और अपनी मेहनत से आप अपने किसी भी काल सर्प दोष को दूर कर सकते हैं। और मैं बार-बार यही कहने की कोशिश करती हूँ कि यही पितृदोष है जो हम पितृ अपना लेकर के आते हैं हमारे पूर्वजन्मों से, जो कुछ घटनाएं घटित हुई इस जन्म की नहीं होती हैं। पितृदोष मेरी ही वजह से, मेरी कर्मों की वजह से जो दोष आता है उसको हमको दूर करना होता है, तो हम अपने कर्मों के माध्यम से दूर करेंगे। अब हम इस तरह से दूर नहीं करेंगे कि जो अब नहीं है उसको हम कुछ भी कर दें तो वहाँ तक पहुँच जाएगा, ये थोड़ा इस उस पर हमको बिलीव नहीं होता। हाथ जोड़ना, प्रेम करना, उनकी मर्यादा रखना, उनके रास्ते पर अगर वो सुंदर है तो कई बार पूर्वज भी गलत कर जाते हैं, हमारे ही पूर्वज का आत्महत्या का, हमारे ही पूर्वज हत्या कर देते रहे होंगे, हमारे ही पूर्वज किसी की ज़मीन हड़पे होंगे, हमारे पूर्वज। आज मैं उस खानदान में जमा हूँ तो मैं जब जन्मी हूँ तो मुझे उस सब ऋण को पूरा करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा संबंध पहले ही कहीं ना कहीं वहाँ बना हुआ था। तो एक घटना जब किसी के सामने घटती है और उसके साथ चार लोग अगर जुड़े होते हैं तो कहीं ना कहीं वो सब आपस में वो बॉन्डिंग होती है इस तरह से सहने की। एक रेल एक्सीडेंट में इतने सारे लोग चले जाते हैं एक साथ, तो बस एक्सीडेंट में इतने सारे चले जाते हैं, कभी पहाड़, ये जो भी कुछ होता है एक साथ ही मृत्यु आती है कलेक्टिव। तो वो एक कलेक्टिव परिणाम लेकर के जो आती है वो वहाँ पे इस तरह से कार्य करती है। तो आप न पितृदोष से डरें, आप अपने कर्म को जब आप समझ जाएंगे, आत्मा को समझ जाएंगे, माँ कुंडलिनी को समझ जाएंगे, आप ध्यान में सिद्ध हो जाएंगे, आप शनैः शनैः इन सब चीज़ों से दूर होते चले जाएंगे। और दोष जो बन चुका है उस प्रारब्ध को तो प्रभु भी नहीं टाल सके, न टाल सकते हैं और न टालना ही है। क्योंकि जब कोई नियम बन जाता है, जो सपोज एक स्पीड है, उसकी कोई गति है, या हम जब कहते हैं कि एक पाए है, एक परिधि है, सरकमस्टेंसेस हैं, सरकमफ्रेंस है, तो उसको हम टाल नहीं सकते हैं, उसको हमको जीना पड़ेगा, स्वीकार करना पड़ेगा। लेकिन ये ज़रूर विश्वास के साथ कह सकती हूँ कि जब आप ध्यान करने लगते हैं तो उनका आघात, जो उनका इम्पैक्ट होता है, वो बहुत थोड़ा होता है। कोई पैर तलवार से कट जाए, एक वो घटना घटे, कटना है, या किसी का आपको छोटी सी छुरी लग जाए, आपको कुछ सुइयां छेद कर जाएं, वह कम से कमतर होती जाती है, वो सज़ा कम हो जाती है। पर ये मत समझिए कि सारा दोष जितना भी हमने किया है कुछ भी वो जा कर के किसी गुरु चरणों में कट जाएगा। नहीं, गुरु आपको उस स्थान पे बिठाएगा, आपका ध्यान आपको उस सहस्त्रार पे बिठाएगा, इस ब्रह्मांडीय गति से जोड़ेगा, तो जो सत्य है वह सामने लाएगा। और जब सत्य सामने लाएगा तो फिर सारे दोष आपके हृदय के मिटेंगे, हृदय के, मस्तिष्क के। ये विश्वास करिए आप कि कर्म अपना सुधारना है, वो नहीं किया, उसने नहीं किया, फलाना मेरे साथ ऐसा करता है, धमाका मेरे साथ ऐसा करता है, हम तो रोते रह जाते हैं, हमें कोई समझता नहीं। कोई नहीं समझेगा भाई, कोई नहीं समझेगा। आप ही को अपने आप को समझना पड़ेगा और सोचना पड़ेगा, चिंतन करना पड़ेगा कि ये क्यों आया है मेरे जीवन में, ये मेरी परीक्षा है, व्यक्तिगत परीक्षा, तो आप ही को तो दूर करना होगा। लोग तो कारण बनेंगे, लेकिन उसको आप अपने प्यार से, धीरज से परमेश्वरी माँ की कृपा को मानते हुए, परम चैतन्य का आभार प्रकट करते हुए प्रभु के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम करना होता है, प्रतिपल प्रणाम करना है, हमें शुक्रिया कहनी है, हमें सभी को शुभकामनाएं भेजनी है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगी कि जो लोग गलत हैं आपके जीवन में, गलती करते चले जा रहे हैं, आप प्रभु के श्री चरणों में छोड़ के कह दीजिए कि आप इनको संभालिए, ये अब हमसे संभलने वाले लोग नहीं हैं। हम शांत रह के भी देख लिए, हम प्यार करके भी देख लिए, तो अब आप उनको भूल करके परमात्मा के चरणों में डालिए और अपनी शक्ति को ये जरूर कह दीजिए, या तो वहाँ जाओ मत, या फिर वो उनकी जो नकारात्मक है, जो शक्तियाँ हैं जिनको वो आपके ऊपर भेजते हैं अपने अटेंशन से, उनको नष्ट करिए, क्रॉस करिए, हर बात में उनको क्रॉस करिए कि मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है अपने जीवन में। और इस तरह से आप वहाँ से बाहर निकल सकते हैं। जब आप डूब रहे होते तो हाथ पैर चलाते हैं ना, बाकी बाहर निकलने की कोशिश होती है, तो बस यही हम सबकी कोशिश है बाहर निकलने की। हम उलझे नहीं, और हम अगर कोई धारा बहुत ही विपरीत जा रही है तो हमको, मेरे हाथ पाँव शिथिल हो जाएंगे, तो हम आराम से सांस रोक करके, छोड़ करके चुपचाप बैठ जाएं और धीरे धीरे देखें कि प्रकृति हमसे क्या चाहती है, परमात्मा का क्या संदेश आता है। जब तक हम निर्विचार नहीं होंगे, हम शांत नहीं होंगे, हम उनकी वाणी को नहीं समझ सकते हैं। तो आपका काल सर्प दोष दूर हो जाएगा, बिल्कुल परेशान मत हो। बस आप ध्यान भक्ति की तरफ जरूर जाएं। बिना ध्यान के आप स्वयं को नहीं प्राप्त कर सकते और बिना भक्ति के प्रभु की प्राप्ति नहीं होती है। तो जागरण के पश्चात ही, कुंडलिनी जागरण के पश्चात ही यह कार्य होता है। और मैं आप सबसे हाथ जोड़ के विनती करती हूँ, मैं सहज योग में 99 में आई, उसके बाद से हमारे जीवन में उत्तरोत्तर भीतरी गति बढ़ती चली गई। बाहर लाख लोगों को नज़र आता हो कि इनके साथ ये हुआ, उनके साथ वो हुआ, लेकिन मैं समझती हूँ मैं सब काट करके बाहर जा रही हूँ और मैं खुश हूँ। आज भी बहुत सारी बातों के बाद भी अगर मैं आपसे आनंदपूर्वक बात कर रही हूँ तो आप समझ सकते हैं कि ये बाह्य नहीं है, यह भीतर की बात है। वह भी आपको भी मिले, आप भी शांत रहें और एक सुखद जीवन जी लें, आनंदित जीवन जी लें, जो आत्मा का आनंद है। इसी शुभकामनाओं के साथ आप सबको मेरा प्रणाम।